अगर आप चाहते हैं कि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं और आपको उसके बारे में पता चल जाए तो इस चैनल के बेल आइकन पर क्लिक करिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें।
Watchmen season one episode number four. कहानी की शुरुआत होती है एक फार्म हाउस से। यहाँ पर क्लार्क फैमिली रहती है। केटी क्लार्क नाम की एक औरत अपने घर के सामने बैठी हुई है। वो यहाँ पर फ्रेश एग्स बेच रही है, मगर इन्हें खरीदने वाला कोई नहीं है। जब शाम ढलने लगती है और उसके बिजनेस से कोई कमाई नहीं होती तो वो अपना सामान उठाने लगती है। गलती से उसके हाथ में जितने भी अंडे मौजूद होते हैं जमीन पर गिर जाते हैं और टूट जाते हैं। इनमें से सिर्फ एक बचता है, जिसे उठाने वाला होता है उसका हस्बैंड। अब इन्हें अपने घर में दिखाया जाता है। इनकी कोई औलाद नहीं है, मगर इनके बीच प्यार है। ये अपना टाइम पास करने के लिए एक पजल बना रहे होते हैं, वैन गॉफ की द स्टारी नाइट। खैर, थोड़ी ही देर में इनके घर की घंटी बजती है। कोई यहाँ पर इनसे मिलने आया है। इस शख्स का नाम है लेडी ट्रू। ये एक वियतनामीज बिजनेस वुमेन है जिसने एड्रियन वाइट की कंपनी को खरीद लिया है। ट्रू इनके घर में आती है और इन्हें तीन मिनट का वक्त देती है। कहती है, अगले तीन मिनट्स के लिए तुम इस दुनिया के सबसे इम्पोर्टेंट लोग हो। वो इनसे इनका घर और इनके फार्म की 40 एकड़ जमीन को खरीदना चाहती है। इसके बदले वो इन्हें एक बच्चा तोहफे में देती है। वो बताती है कि तुम लोगों ने बच्चा पैदा करने की काफी कोशिश की, इनफैक्ट साइंस की मदद भी ली, मगर तुम इसमें नाकाम रहे। लेडी ट्रू बताती हैं कि उनके पास इतनी धन दौलत कैसे आई। वो एडवांस्ड फार्मा और बायोकेमिकल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती हैं। वो खुद एक साइंटिस्ट हैं। वो बताती हैं, मैंने तुम दोनों के डीएनए का इस्तेमाल करके तुम्हारे लिए एक बच्चा बनाया है। ये तुम दोनों की बायोलॉजिकल औलाद है। वो कहती है कि मैं तुम्हें ये बच्चा तो दूंगी ही, साथ ही तुम्हें पाँच मिलियन डॉलर्स भी मिलेंगे। इसके बदले तुम्हें मुझे अपना घर और अपनी ज़मीन बेचनी होगी। पहले तो ये लोग थोड़ा झिझकते हैं, मगर फिर इस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तीन मिनट पूरे हो चुके हैं और इस फार्म हाउस पर आसमान से आकर कोई चीज़ गिरती है। दूर से दिखने में ये कॉमेट लग रहा है। ट्रू चाहती थी कि आसमान से ये जो भी चीज़ गिर रही है वो उसकी खुद की हो जाए, इसीलिए उसने इस प्रॉपर्टी को खरीद लिया है। फिलहाल ये सस्पेंस है कि आसमान से यहाँ पर क्या आकर गिरा है। अब हमें एंजेला को दिखाया जाता है जो अपनी बेकरी में मौजूद है। वो यहाँ पर विल से जुड़े सारे डीएनए एविडेंस को मिटा रही है। पिछले एपिसोड में एंजेला ने कल्चरल हेरिटेज सेंटर जाकर विल के डीएनए का पता लगाने की कोशिश की थी। यहीं से उसे बताया जाता है कि उसके फैमिली ट्री में एक नया शख्स ऐड हुआ है। इसके बाद एंजेला एक झूठी कहानी रचती है जिसके जरिए वो कल्चरल हेरिटेज सेंटर में पहुंचकर अपने वंशजों का पता लगा सके। वो कहती है, इस बिल्डिंग में किसी ने घुसने की कोशिश की है, जो बात सही नहीं है। खैर, जब वो अंदर पहुंच जाती है और अपने डीएनए को एनालाइज करती है तो उसे पता चलता है दो नए मेंबर उसके फैमिली ट्री में जुड़े हैं। इन दोनों को हमें एपिसोड वन की शुरुआत में दिखाया गया था। ये विल के माता-पिता थे जो टल्सा राइट्स में मारे गए थे।
यहाँ मौजूद डेटा के हिसाब से ओबी विलियम्स और रूथ का बेटा गायब हो गया था, मगर एंजेला जानती है कि वो जिंदा है और वही विल है। यहाँ बाहर से एक क्रैश की आवाज आती है। सिस्टर नाइट उर्फ एंजेला जब बाहर जाती है तो देखती है यहाँ लॉरी खड़ी हुई है और हंस रही है। उसके सामने एंजेला की गाड़ी पड़ी हुई है। एंजेला बताती है कि ये उसकी गाड़ी है जो कुछ दिनों पहले गायब हो गई थी। वहीं लॉरी कहती है कि ये गाड़ी आसमान से टपकी है। एंजेला इस गाड़ी को चेक करती है और कहती है कि इसमें से कुछ भी गायब नहीं हुआ है। इसके बाद जब वो अपने घर पर जाती है तो देखती है उसका हस्बैंड कैल सो रहा है। वो खुद अपने बेटे टोफर के कमरे में जाती है। टोफर वैसे तो एक बच्चा है मगर काफी समझदार है। वो बताता है कि उसने बॉम्बर को गोली लगते हुए देखा था। वो एंजेला से पूछता है कि क्या उसे डर लग रहा है। इस पर एंजेला कहती है हाँ, थोड़ा सा। टोफर अपनी माँ को तसल्ली देने के लिए उसे अपना एक टेडी बियर दे देता है। अगली सुबह एंजेला कैल को बताती है कि लॉरी ने उसकी गाड़ी को आसमान से गिरते हुए देखा। वो ये भी बताती है कि उसने कल्चरल सेंटर में घुसकर अपने फैमिली ट्री के बारे में जानने की कोशिश की। वहीं यहाँ मौजूद बच्चे इस बात पर आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं कि जड क्या जन्नत में गए होंगे, क्योंकि उनकी बॉडी के बॉम्ब की वजह से चीथड़े उड़ गए। कैल कहता है जन्नत जैसी कोई जगह नहीं होती, जड कहीं नहीं है। बेसिकली वो कहना चाहता है कि हम मरकर न जन्नत में जाते हैं न नर्क में। मौत एक तरह का शून्य है, यानी इंसान मरकर कहीं नहीं जाता, बस एग्जिस्ट करना बंद कर देता है। थोड़ी देर बाद एंजेला को फिर से दिखाया जाता है। वो वेड के घर में गई हुई है। वेड यानी कि लुकिंग ग्लास। वो देखती है कि यहाँ पर उसने बहुत सारी तस्वीरें लगाई हुई हैं। ये उसी स्क्विड्स की बारिश की तस्वीरें हैं जो कुछ दिनों पहले हुई थी। एंजेला उसे कहती है तुम काफी अजीब हो। वहीं वेड का कहना है तुम भी कम अजीब नहीं हो। फिर वो उसे दवाओं की एक बॉटल दिखाती है और कहती है कि वो इसके बारे में थोड़ा पता करे। एंजेला एक्चुअली ऑफिशियल तरीके से इन दवाओं के बारे में कुछ नहीं जानना चाहती, वो छुपकर इस काम को अंजाम देना चाहती है। वेड उससे पूछता है कि क्या जड के मर्डर में कहीं ना कहीं तुम इन्वॉल्व हो। हालांकि फिर भी वो उसकी मदद करने के लिए राजी है। वहीं एंजेला उसे जड की अलमारी से मिली के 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 की कॉस्ट्यूम दिखाती है। वेड उसे देखकर कहता है कि ये काफी पुरानी ड्रेस है, हो सकता है जड के पिता इसका इस्तेमाल करते हों, वो के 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 मेंबर हों और जड ने इस ड्रेस को सिर्फ याद के तौर पर रखा हो। एंजेला उसे दवाओं के साथ साथ ये ड्रेस भी अपने पास रखने के लिए कहती है। साथ ही ये लोग लॉरी का जिक्र करते हैं। वेड का कहना है कि लॉरी भी इनकी तरह अजीब है। एंजेला ने एक बैग में उन सारे सामानों को रखा हुआ है जो उसने अपनी बेकरी से उठाए थे। इसके अंदर विल का डीएनए एविडेंस है। वो इस सामान को पास से जाती एक ट्रेन के गार्बेज कंटेनर पर फेंक देती है। तभी उसे नजर आता है कि दूर से एक इंसान उस पर नजर रख रहा है। इसने खुद भी एक कॉस्ट्यूम पहनी हुई है। एंजेला भागकर उसका पीछा करती है, मगर वो उसके हाथ से निकल जाता है। वो खुद पर ल्यूब छिड़कता है और पास के एक सीवर से होकर गायब हो जाता है। हालांकि ऐसा करने में उसकी बेल्ट पीछे छूट जाती है।
जब वो फाइनली पुलिस स्टेशन पहुंचती है तो यहाँ पर सेनेटर जोकीन मौजूद हैं। वो उसका अपनी जान बचाने के लिए शुक्रिया अदा करते हैं। थोड़ी देर पहले एंजेला के हाथ जो बेल्ट लगी थी वो उसे यहाँ मौजूद पायरेट जेनी और रेड स्केयर को थमाती है। वो उन्हें इस कॉस्ट्यूम्ड शख्स के बारे में पता करने के लिए कहती है। हालांकि वो डिस्क्रिप्शन से इसके बारे में पता नहीं लगा पाते। खैर, सिस्टर नाइट यानी एंजेला अब अपनी नई बॉस से मिलती है जो लॉरी ही है। जड की मौत के बाद उसकी जगह लॉरी ने ले ली है और साथ ही वो जड की मौत को इन्वेस्टिगेट भी कर रही है। लॉरी बताती है, तुम्हारी जो गाड़ी पिछली रात आसमान से गिरी थी, मैंने उसको फिंगरप्रिंट्स चेक करने के लिए भेजा था और हमारे हाथ एक सबूत लगा है। तुम्हारी गाड़ी में विल रीव्स नाम के एक शख्स के फिंगरप्रिंट्स थे। वो 1940s और 50s के दौरान न्यूयॉर्क की पुलिस फोर्स में शामिल था। हालांकि कुछ वक्त बाद ही वो गायब हो गया था। लॉरी का ये भी कहना है कि अगर वो शख्स आज की डेट में भी जिंदा है तो 100 साल से ज्यादा का होगा। इसका मतलब ये हुआ कि वो व्हीलचेयर पर चलता होगा। आपको याद होगा कि पिछले एपिसोड में ही लॉरी को पता चला था कि जट की जहां पर मौत हुई थी वहां पर एक व्हीलचेयर के टायर ट्रैक्स थे। तो लॉरी फिलहाल इस विल रीव्स को ढूंढने में लगी हुई है। तभी यहाँ पर डेल पीटी आता है और लॉरी के कान में कुछ कहता है। लॉरी एंजेला को बताती है कि इनके हाथ एक और सबूत लगा है। फिर ये लोग एक गाड़ी में बैठकर कहीं जाने लगते हैं। रास्ते में इनके बीच और भी बातें होती हैं। लॉरी का कहना है कि तुम्हारी गाड़ी उस रात गायब हुई जब जड की मौत हुई थी और फिर जड के फ्यूनरल की रात ये गाड़ी वापस भी आ गई। वो कहती है कि ये थर्मोडायनामिक मिरेकल है। अगर आसान भाषा में कहा जाए तो इसका मतलब ये हुआ कि सब कुछ कनेक्टेड है। लॉरी कहती है कि उसका एक्स अक्सर इस बारे में बातें करता था। लॉरी का एक्स यानी डॉक्टर मैनहट्टन। ये शख्स भी एक साइंटिस्ट था, मगर उसके साथ एक न्यूक्लियर फिजिक्स एक्सपेरिमेंट के दौरान हादसा हो गया था और उसके बाद ही वो एक सुपर हीरो में तब्दील हो गया था। डॉक्टर ऑस्टरमैन बन गया डॉक्टर मैनहट्टन। मैं आपको ये बात कई बार बता चुकी हूँ, लेकिन एक बार फिर बताने में कोई बुराई नहीं है कि वॉचमैन कॉमिक्स की आखिर में डॉक्टर मैनहट्टन मार्स पर चले गए थे और वो इंसानी दुनिया से दूर रहना चाहते थे। गाड़ी में ही लॉरी एंजेला को बताती है कि वो उसके घर गई थी और उसकी कैल से मुलाकात हुई थी। कैल ने उसे बताया था कि एंजेला और वो वियतनाम में मिले थे। यही गाड़ी में पीटी मिनटमैन टीवी शो की बुराई कर रहा है। उसका कहना है कि इस शो में सच्चाई नहीं दिखाई जा रही। हिस्ट्री में जो कुछ हुआ था इस शो में मौजूद नहीं है। इसी बातचीत में एंजेला को पता चलता है कि खुद लॉरी के पेरेंट्स सुपर हीरोज थे, द कॉमेडियन और पहली सिल्क स्पेक्टर। यहाँ उस बारे में भी बात होती है जिसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, यही कि लॉरी एक रेप की पैदाइश है। कॉमेडियन ने पहली सिल्क स्पेक्टर का रेप किया था और उसके बाद ही लॉरी पैदा हुई थी। लॉरी भी एक जमाने में सुपर हीरो थी। उसने अपनी मां की तरह ही सिल्क स्पेक्टर का रूप लिया था, इसीलिए वो सिल्क स्पेक्टर 2 के नाम से जानी जाती थी।
खैर, ये तीनों मिलेनियम क्लॉक के पास पहुंचते हैं। मिलेनियम क्लॉक एक तरह की डिवाइस है जिसे ट्रू इंडस्ट्रीज बना रही है। लॉरी का कहना है कि एंजेला की गाड़ी को शायद यहाँ पर मौजूद किसी पायलट ने उठाया था। ट्रू इंडस्ट्रीज के पास ऐसे बहुत सारे प्लेन्स हैं जो इस तरह के काम को अंजाम दे सकते हैं। थोड़ी देर में यहाँ पर बियान पहुंचती है। इस लड़की को हमें पहले भी दिखाया जा चुका है। वो किसी के लिए कई तरह के अखबार खरीद रही थी। बियान लॉरी और एंजेला को लेडी ट्रू से मिलवाने के लिए लेकर जाती है, मगर पीटी को बाहर रहने के लिए कहती है। पता चलता है जिस मिलेनियम क्लॉक को ये लोग बनवा रहे हैं, उसके बारे में ये इंडस्ट्री काफी ऊंचे विचार रखती है। उन्हें लगता है कि ये इस नई दुनिया का अजूबा होगा। वो ये भी कहते हैं कि ये स्ट्रक्चर समय बता पाएगा। समय बता पाएगा का मतलब यहाँ पर सिर्फ टाइम बताना शायद नहीं है, शायद ये लोग टाइम ट्रैवल से जुड़ी बातें कर रहे हैं। खैर, लेडी ट्रू की एंजेला और लॉरी से मुलाकात होती है। ये लोग एक ऐसी जगह पर मौजूद हैं जहां पर रहकर आपको वियतनाम का एहसास होगा। लेडी ट्रू खुद वियतनाम की रहने वाली हैं और शायद वो अपनी जड़ों से इतनी ज़्यादा जुड़ी हुई हैं कि वो अमेरिका में रहकर भी अपने देश को मिस करती हैं और शायद इसीलिए उन्होंने अपने ऑफिस में एक ऐसी जगह बनाई हुई है जहाँ का टेम्परेचर और आबो हवा वियतनाम जैसी है। हम जानते हैं कि एंजेला भी वियतनाम में ही पैदा हुई थी। उसने काफ़ी साल उसी देश में बिताए हैं। लेडी ट्रू यहाँ पर एंजेला से वियतनामीज में उन्हीं पिल्स के बारे में पूछती है जो एंजेला ने थोड़ी देर पहले वेड को सौंपी हैं। इसका मतलब ये हुआ कि लेडी ट्रू विल को जानती हैं। एंजेला वियतनामीज में ही इस बात का जवाब देती है और कहती है कि जिसको ये पिल्स चाहिए वो उससे खुद मांग ले। तो यहाँ पर इनके बीच विल के बारे में ही बात हो रही है। लॉरी को ये बात अजीब लगती है कि लेडी ट्रू और सिस्टर नाइट दोनों ही वियतनाम से बिलोंग करते हैं। वो कहती है शायद ये भी थर्मोडायनामिक मिरेकल है, यानी कि इनका भी आपस में कोई कनेक्शन है। थोड़ी ही देर में लॉरी को यहाँ पर काम कर रहे सारे पायलट्स की लिस्ट थमा दी जाती है, क्योंकि लॉरी को शक है कि शायद इस इंडस्ट्री का ही कोई पायलट था जिसने एंजेला की गाड़ी को हवा में उठाया और फिर बाद में वापस फेंक दिया। अब ये लोग एक स्टैचू के पास पहुंचते हैं जो एड्रियन वाइट की है। लॉरी इस बात को नोट करती है कि ट्रू इंडस्ट्रीज ने एड्रियन की कंपनी को तब खरीदा जब वो गायब हो गया था। वो ये भी कहती है कि तुमने एड्रियन की मूर्ति को इतने बूढ़े रूप में क्यों बनवाया। ट्रू का कहना है कि एड्रियन बूढ़ा ही है, इसीलिए उसकी मूर्ति भी इसी रूप में है। वो ये भी कहती है कि हमारे कल्चर में, यानी कि वियतनामीज कल्चर में, बूढ़े लोगों की इज्जत की जाती है। हालांकि लॉरी को ये मूर्ति पसंद नहीं आ रही। अब दिखाया जाता है एड्रियन वाइट को जो रात के वक्त एक लेक में मौजूद है। वो यहाँ पर फिशिंग कर रहा है, मगर मछलियों की नहीं। इस झील में कुछ नवजात शिशु हैं जिनमें से वो दो को सिलेक्ट करता है और अपनी वर्कशॉप में लेकर आता है। ये सीन देखकर मेरे पैरों के तले से जमीन निकल गई थी। छोटे-छोटे बच्चे झील के अंदर हैं। इनमें से कुछ फुली फॉर्म्ड हैं और कुछ डिफेक्टेड हैं।
खैर, एड्रियन ने जिन दो बच्चों को चूज किया है वो उन्हें एक तरह के अवन में रखता है और थोड़ी ही देर में ये बच्चे बड़े हो जाते हैं। ये फिलिप्स और क्रूकशैंक्स का रूप ले लेते हैं। ये इन दोनों को हैप्पी बर्थडे कहकर विश करता है। वो उन्हें ये भी बताता है कि मैं तुम्हारा मास्टर हूँ मगर मेकर नहीं, मतलब मैंने तुम्हें पैदा नहीं किया है, बस तुम लोग मुझे सर्व करोगे। एड्रियन का कहना है कि वो इतने अजीब क्रीचर्स को कभी भी जिंदगी का तोहफा नहीं देता, यानी उसकी नज़र में क्रूकशैंक्स और फिलिप्स के क्लोन्स की कोई वैल्यू नहीं है। तो झील में मौजूद इन बच्चों को पैदा करने वाला एड्रियन नहीं है, कोई और है। कौन हो सकता है वो? एपिसोड की शुरुआत में हमें लेडी ट्रू को दिखाया गया था, जिन्होंने एक कपल को एक बच्चा तोहफे में दिया था। उनका कहना था कि इस बच्चे को उन्होंने खुद डीएनए की मदद से बनवाया है। एड्रियन की पुरानी कंपनी की मालिकिन भी अब लेडी ट्रू है, तो हो सकता है इन दोनों के बीच कोई कनेक्शन हो। खैर, फिलिप्स और क्रूकशैंक्स जब उस किले में पहुंचते हैं तो देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारी लाशें पड़ी हुई हैं और ये लाशें भी फिलिप्स और क्रूकशैंक्स की ही हैं। एड्रियन इन लोगों को कहता है कि मैं पिछली रात अच्छे मूड में नहीं था। यहाँ पड़े केक को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसके ऊपर चार मोमबत्तियां हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि एड्रियन को जब भी, भी इस जगह पर दिखाया जाता है किसी तरह की एनिवर्सरी मनाई जा रही होती है, तो शायद ये उसके इस जगह पर रहने की एनिवर्सरी है, यानी उसे यहाँ पर रहते हुए चार साल बीत चुके हैं। वहीं दुनिया उसे मरा हुआ घोषित कर चुकी है। एड्रियन का कहना है कि उसे लगता था कि ये जगह एक जन्नत है, मगर अब उसे पता चल चुका है कि ये सिर्फ एक जेल है। वो इस जेल को तोड़कर यहाँ से भागना चाहता है। इसके लिए वो अपना दिमाग चला रहा है और अलग-अलग रास्ते निकाल रहा है। हालांकि उसका प्लान क्या है हमें फिलहाल समझ नहीं आएगा। हम देखेंगे कि वो यहाँ पर मौजूद फिलिप्स और क्रुकशैंक्स की डेड बॉडीज को कहीं हवा में उछाल रहा है। ये बॉडीज आसमान में जाती हैं और गायब हो जाती हैं। हालांकि पिछले एपिसोड में उसने जिंदा फिलिप्स को एक सूट पहनाकर हवा में उछाला था और वो वापस आ गया था, तब वो जमा हुआ था। तो एड्रियन ने अपने प्लान में कुछ चेंज किया है। वो जिंदा क्लोन्स को बाहर फेंकने की जगह उन्हें मारकर अब बाहर उछाल रहा है। खैर, एंजेला जब घर पहुंचती है तो उसका मूड अच्छा नहीं है। वो कैल से बिना बात के बहस करने लगती है। कैल एक किताब पढ़ रहा होता है जिसकी एंडिंग भी एंजेला उसे बता देती है। इस किताब के बारे में जान लीजिए कि जिस राइटर ने इस बुक को लिखा था उसका एक फेमस कोट था कि अगर आपको मेरी लिखी कहानी नहीं पसंद तो खुद अपनी कहानी लिख लीजिए। इस एपिसोड का नाम भी यही है। एंजेला कैल से कहती है कि तुम मुझे कब बताने वाले थे कि तुम्हारी लॉरी से बातचीत हुई है? कैल कहता है तुमने मुझे कहा था कि तुम्हारे दादा ने जट को मार डाला है। उसे पता ही नहीं था कि एंजेला के कोई दादा भी हैं। वो कहता है मैंने लॉरी को इस तरह की कोई बात नहीं बताई। एंजेला कैल और लॉरी की बातचीत से थोड़ा परेशान लग रही है। वो उसे पूछती है कि क्या तुमने लॉरी को अपने एक्सीडेंट के बारे में बताया? और वो कहता है नहीं, इस बारे में बात ही नहीं हुई।
मैंने उसे सिर्फ इतना बताया कि तुम और मैं वियतनाम में मिले थे। कैल को लग रहा है कि लॉरी एंजेला की मदद करना चाहती है, शायद वो विल को ढूंढने में कामयाब हो जाए। अब हम बियान के पास चलते हैं जो अचानक से घबरा कर उठती है। वो सो रही थी मगर फिलहाल डरी हुई है। उसकी बॉडी में कुछ इंजेक्ट किया जा रहा है। इस आईवी मशीन पर लगे लोगों से हमें पता चलेगा कि ये लेडी ट्रू की कंपनी की ही मशीन है। वो चलते हुए लेडी ट्रू के पास जाती है और उसे अपने सपने के बारे में बताती है। कहती है उसने एक बहुत बुरा ख्वाब देखा जिसमें वो एक गांव में थी। कई लोग आए और उन्होंने उसके गांव को जला दिया। उसके गांव पर जिन लोगों ने अटैक किया था उन्होंने उसे बहुत ज़्यादा चलाया। बियान कहती है कि उसके पैरों में अभी भी दर्द हो रहा है। हालांकि ट्रू का कहना है अच्छी बात है और वो वापस उसे जाकर सोने के लिए कहती है। बियान उसे और यहाँ मौजूद विल को गुड नाइट कहती है और चली जाती है, यानी कि विल ट्रू के ही साथ है। ये दोनों एंजेला को लेकर बातचीत कर रहे हैं। लेडी ट्रू का कहना है कि विल को एंजेला को बता देना चाहिए कि वो कौन है। हालांकि विल का मानना है कि अगर एंजेला को इस बारे में खुद पता चले तो बेहतर होगा। फिर विल ये भी कहता है कि तुम भी तो बियान के साथ यही कर रही हो, तुम चाहती हो कि उसे खुद पता चले कि तुम कौन हो। यहाँ पर इनके बीच बातचीत होती है कि जब भी फैमिली किसी मामले में इन्वॉल्व होती है तो चीज़ें बिगड़ने लगती हैं, वादे टूटने लगते हैं। ट्रू को लग रहा है कि विल ने उससे जो वादा किया था शायद वो उसे पूरा ना कर पाए। तभी विल अपनी व्हीलचेयर पर से उठकर खड़ा हो जाता है। इसका मतलब ये हुआ कि विल व्हीलचेयर पर बैठकर बेबस होने का सिर्फ नाटक करता है। वो ट्रू से पूछता है और कितना वक्त लगेगा, जिस पर ट्रू का जवाब है बस तीन दिन और। विल का कहना है कि उसने एंजेला को धोखा दिया है और अगले तीन दिन में उसे पता चल जाएगा कि विल ने उसके साथ क्या गलत किया है। विल कहता है कि जब एंजेला को सच्चाई पता चलेगी तो वो उससे नफरत करने लगेगी। फिर वो लेडी ट्रू को कहता है कि वो उसके साथ किया गया अपना वादा निभाएगा। ये लोग आसमान में किसी चीज को देख रहे हैं और खत्म हो जाता है ये एपिसोड। I know इस शो में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जो बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा, मगर फिर भी मुझे ये शो देखते हुए काफ़ी मज़ा आया था एंड I hope कि आप भी इसे एंजॉय कर पाएँ। बस इतना समझ लीजिए कि ये जो भी कंफ्यूजन है वो धीरे-धीरे सॉल्व हो जाएगी। देखते रहिए वॉचमैन और watch Roz. Bye.
Watch Roz को सपोर्ट करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को यूज़ करें। आप जब भी ONLINE SHOPPING करें मेरे दिए गए लिंक के जरिए शॉपिंग साइट पर जाएं। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस अमेजॉन की वेबसाइट या ऐप को डायरेक्टली ना खोलें, मेरे दिए गए लिंक के जरिए ओपन करें। इस लिंक के थ्रू आप जब भी शॉपिंग करेंगे तो उससे मुझे कमीशन मिलेगा। आपके सपोर्ट से मैं अपने चैनल के लिए फुल टाइम काम कर सकूंगी और दूसरा काम नहीं करना पड़ेगा, जिसका मतलब ये हुआ ज़्यादा वीडियोस।
एक मिनट, एक मिनट, अब भी कहाँ जा रहे हैं? अब इस वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और अपने विचार शेयर करते रहना है। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, ख्याल रखिए, घर पर रहिए, ज़्यादा बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअली बिल्कुल भी बाहर निकलने की ज़रूरत नहीं है।